बूर्णिंग क्लास, बच्चों, यह आपकी बुक्सवर संग्रा, चलिए, शूरू करते हैं पढ़ना, अपनी बुट निकालिए, और क्या करेंगे पहले हम, और झालर करेंगे, ठीक है उसके बाद फिर यह क्या करेंगे, रीटेन बर करेंगे, तो चलिए, शुरू करते हैं लिए वर नेकालने की खाल एकी की मात्र हो लिए समय आप उपड़ रहे हैं समझ रहे हैं तो की खालνοिगा दा पर छोटी की मत्र दी ना दिन, ना पर छोटी की मत्र निकल आया दिन निकल आया, का पर छोटी की मत्र की सा परा की मत्र सा न किसान का पर छोटी की मत्र की ला परा की मत्र ला उस गिलास, ला परा की मत्र ला या परा की मत्र लाया किसान गिलास लाया, जल पापरचोटी की मात्रा पी या परा की मात्रा या पिया, पापरचोटी की मात्रा फिर अफिर वह चल अचल दिया, कापरचोटी की मात्रा की सा परा की मात्रा सा और ना किसान, कापरा की मात्रा का ना परा की मात्रा ना मना, कापरचोटी की मात्रा की दिन निकल आया, किसान गिलास लाया, जल पिया, फिर वह चल दिया, किसान का नाम किशन था, किशन व डाकिया साथ आय, फिर का पर छोटी की मत्रकी सापे आ की मत्रा सा और न किसान व चा पर छोटी की मत्रकी या पर आ की मत्रा या बच्छिया लापर आ की मत्रा लाया पर आ की मत्रा या लाया, किसान बच्छिया लाया, का पर छोटी की मत्रक कि उसका नाम रवी था वह सापराकी मत्र साइ का परचोटी मत्र कील साइकिल लाया था सापराकी मत्र साइ का परचोटी मत्र कील साइकिल पर पर बापराकी मत्र बाजा पराकी मत्र जार बाजार जा सा पराकी मात्र सा यी का पर्चोटी में कील साइकल ना पर्चोटी में निकट रख साइकल निकट रख अब अब खट आपर्चोटी में या पराकी में निकट रख साइकल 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 निकट र महिर खटिया बर्था खट आपर छोटी की मात्र मी आपर छोटी की मात्र हीरा महिर का पर आपर कान कान लगा खटिया पर मिहर का कान लगा मापर छोटी की मतर मी हापर छोटी की मतर हीरा मिहिर कापरा की मतर का कापरा की मतर कान कान छापर छोटी मत छीला छिल गया कापर छोटी की मतर किशन किशन कापरा की मतर कान कान पर पर मरहम लगा परा की मतर लगा गापर चोटी मत्र की रन की रन सापर चोटी मसी तापरा की मत्र तार सितार लाया आ नापर चोटी में नील अनिल जापर चोटी मत्र जीद जिद मता मत कर आपर चोटी मत्र ही रहन ही रन उचला पे आकी मत्र ला उचला बापर चोटी में बी लापरा की मतरा लाव बिलाव इधर इधर आया बापर चोटी में बी लापरा की मतरा लासा गिलासला बापर चोटी में बापर चोटी में बी यापरा की मतरा इडि भी या रख बापर चोटी में दी ना दिन ना पर चोटी में निकल निकल आया अपार खोटी की ताब अलाव ser अपार खोटी मत्रही परह की साब सम्सेगूल लगा, रा आवर में लिधा हउक मत्रही ताब रा बॉर आवर खोटी मत्रही शापार हमुए मत्रहनौल चारा후 ओधार खोटी की हमुए लिख लिघ्द द सतक गापरचोटी नगिन वापरचोटी मतर वी मला विमला सापरचोटी मतर सी तापराग मतर तासितार बज अपराग मतर बजा आब अब वापरचोटी की मतर वी मला विमला मठाई खिला पुरा पढ़ लेते हैं, दिन निकल आया, किसान गिलास लाया, जल जल पिया, फिर वह चल दिया, किसान का नाम किशन था, किशन वर डाकिया साथ आये, किसान बचिया लाया, किशन इधर आ, डाकिया किस लिए आया? उसका नाम रवि था, वा साइकिल लाया था, साइकिल पर बाजार जा, साइकिल निकट रख, अब खटिया पर चादर बिछा, मिहिर उधर गया, मिहिर खटिया पर जा, खटिया पर मिहिर का कान लगा, मिहिर का कान छिल गया, किशन, कान पर मरहम लगा, किरन सितार लाया, अनल जिद मत कर, हिरन उचला, बिलाव इधर आया, गिलास ला, डिबिया रख, दिन निकलाया, विमला उठ गई, रवी उठ गया, रवी किसान, किताब इधर ला, रवी अब हिसाब लगा, रवी अब चार तक लिक, अब दस तक गिन, विमला सितार बजा, अब विमला मिठाई, ख तो यह आपका क्या है? घम से हमने आपको आज बाक्या पढ़ दिया आपको क्या करना है? पुरा मातृओं को लगा लगा कर मिला मिला कर शब्दों को आप इस बाक्या को पढ़ेंगे ठीक है तो पढ़ने आ जाएगा और हम आपको पढ़ा दिये लेकिन आप इसको भी फिर से कई बार पढ़िए आग की मातरा हो चुका आज छोटी की मातरा से बाके हमने पढ़ा दिया आपको घर पे खुब अच्छे से मिला मिला कर मातराओं को मिला मिला कर लगा लगा कर आप पुरा बाक्या पढ़िएगा ठीक है अब हुँ क्या करेंगे Classwork करेंगे तो चलिए Classwork आपका देखे किसमें हम करवाने जा रहे हैं स्वरग्यान में स्वरग्यान में आपका Classwork है देखिए ये ये आपकी Activity Book में आपका Classwork कराएंगे ठीक है इससे हमने आपको रिडिंग करवा दिया ये आपकी Activity Book है स्वरग्यान इसमें आज हम क्या करेंगे Classwork करवाएंगे तो चलिए अपनी अपनी पुक निकालिए डेट डालिए डेट डालिए तो यहाँ डेट डाल देंगे ऐसे और Classwork है तो यहाँ CW लिख देंगे और क्या करना है चित्र देखकर खाली स्थान को भरना है ये चित्र बना हुआ है पूरा और इसी को देखकर आपको नाम यहाँ पर चित्र का लिखना है ठीक है तो पहले चित्र पहचानिएगा उसके बाद यहाँ पर चित्र का नाम लिखिएगा तो शुरू करते हैं लिखना किस चीज का यह चित्र है देखिए यह है किताब तो यहाँ हम लिख देंगे किताब क, का पर छोटी ए की मात्रा त, किताब को पड़ क्या हो जाएगा किताब को पढ़ next आपका second number का किस चीज का चित्र बताइए हिरन किसका चित्र है हिरन तो चलिए लिखते हैं हा हा पर छोटी ए की मात्र ही र ना हिरन हिरन से मत खेल क्या हो गया हिरन से मत खेल next देखिए किसका चित्र बना हुआ है बताईए डाकिया तो लिख देंगे ड़ ड़ पर आ की मात्रा का का पर छोटी की मात्रा या पर आ की मात्रा डाकिया डाकिया ख़त लाया क्या है डाकिया ख़त लाया फिर है ये क्या है किसी चित्र बताईए तकिया तो लिख देंगे त, का पर छोटी ए की मात्रा या पर आ की मात्रा तकिया लेकर सो जा क्या है तकिया लेकर सो जा नच देखिए किसान है यह किसान का बना हुआ है चित्र तो लिखेंगे का पर छोटी ए की मात्रा सा पर आ की मात्रा और न किसान किसान फसल उगाता है फिर देखिए यह गिलास बना हुआ है तो गा पर छोटी की मात्रा ला पर आ की मात्रा और सा गिलास गिलास इधर ला पिर देखिए यह सितार का चित्रा है सा पर छोटी की मात्रा ता पर आ की मात्रा और सितार मत बजा फिर देखिए बन्याईन तो लिखेंगे ब ना पर छोटी की मात्रा या पर आ की मात्रा और न बन्याईन बन्नी आइन पहन कर आ फिर देखिए माचिस मापर आ की मात्रा चाप पर छोटी ए की मात्रा माचिस से मत खेल लास्ट आपका डलिया का चित्र बना या तो ड लापर छोटी की मात्रा या पर आ की मात्रा डलिया खाली है तो या पका हो गया पहला क्या था किताब लिखा बना था किताब को पढ़ लाप हीरन से मत खेल डाकिया खतलाया तकिया लेकर सोजा किसान फसल उगाता है गिलास इधर लाप सितार सितार मत बजा बनियाईन पहन कर माचिस से मत खेल डलिया खा लिया ठीक है तो यह आपका क्या हो गया क्लास वर्ग हो गया क्लास वर्ग हो गया यह हो गया आपका क्लास वर्ग पुरा बुक में आपकी अब homework हम copy में लिखेंगे तो अपनी अपनी classwork copy निका लिए अपनी अपनी copy निका लिए classwork क्लासwork कॉपी निका लिए यहां डाल देंगे date यहां लिखेंगे homework और लिखेंगे इ की मात्रा से दस शब्द लिखो छोटी की मात्रा से आपको दस शब्द लिखना जैसे आ की मात्रा से लिखा था वैसे आप लोग छोटी की मात्रा से लिखेंगे कैसे लिखेंगे, दापर छोठी मतर्व तिन ना दिन, दापर छोठी मतरउ ज़ा, दिस्था ऐसे 1, 2, 3, 4 नंबर डालते जाइएगा, और छोठी की मतरव से शब लिखते जाइएगा, 10 ऒर्ड लिखना है, वह आप लोग लिखनी जगा तो यह आपका क्या हो गया हो गया हो गया चोटी की मात्रा से दश्रब्द लिखना है ठीक है तो यह आपका homework हो गया और classwork हमने आपको activity book में करवाया था करवाया है page number 37 ठीक है तो यह आपका दोनों complete हो गया classwork और homework अब आपको जैसे हमने पढ़ाया है मात्रा लगा लगा कर वैसे आप लोग फिर से उसको घर भी फिर से पढ़िएगा मात्राओं को प्रयोग कीजिए और पढ़िएगा बाक्यों को आज बाक्यों पढ़ाया है तो बाक्यों ठीक है नेक्ट वीडियो मैं मीन लेंगे धन्यवाद